निर्मला सितारबन जी और उनकी टीम को मैं citizen friendly, development friendly और future oriented budget के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ ये देश को समुरुद और जन जन को समुर्थ बनाने वाला budget है इस budget से गरीब को बल मिलेगा, युवा को बहतर कल मिलेगा इस budget के माध्यम से मध्यमबर को प्रगती मिलेगी, विकास की रप्तार को गती मिलेगी इस budget से tax व्यवस्ता का सदर्र करना होगा, infrastructure का आधुनी करना होगा ये budget उद्यम और उद्यमियों को मजबुत बनाएगा, देश के विकास में महिलाओं की भागिदारी को और बढ़ाएगा ये budget सिख्षा को बहतर बनाएगा, artificial intelligence और space research के लाप को लोगों के बीच पहुचाएगा इस budget में आर्थिक जगत के reform भी है, आम नागरिक के लिए ease of living भी है और साथ ही गाव और गरीब का कल्यान भी है ये budget एक green budget है, जिसमें पर्यावरान, electric mobility, solar sector पर विशेस बल दिया गया है पिछले पांक साल में देश निराकचा के मातावर्म को पीछे छोड़ चुका है उस में मातावर्म से बहार निकल गया है अज देश उम्मीदों से भरा हुआ है, आपको विश्वास से भरा हुआ है बिजली, गैज, सड़क, गंदकी, प्रस्टाचार, विआईपी कल्चर अनेक अनेक कठिनाईया, सामान ने मानवी को अपने हक के लिए जद्दो जहाद की जिन्दगी, याने एक प्रकर से खुद से उसको जूजना पड़ता था उसको कम करने के लिए हमने लगाता प्रयास किये है सफलता भी मिली है आज लोगों के जीवन में नई आकांच्छाएं और खूप सारी अपेक्षाएं यह बजेट देश को विश्वाद दे रहा है कि इन्हें पूरा किया जा सकता है यह विश्वाद दे रहा है कि दिशा सही है, प्रोसेस ठीक है, गती सही है और इसलिए लक्ष पर पहुँचना भी इनिस्टी था है यह बजेट आशा, बिस्वार और आकांच्छा का बजेट है यह बजेट 21 सदी के भारत की अपेक्षाओं को पूरा करने और न्यू इंडिया के निर्मान में एक एहम कड़ी साबित होगा यह बजेट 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 2022 यानि आजादी के 75 वर्ष से जुड़े संकल्पों को पूरा करने में देश का मार्ग निर्धारन करेगा पिछले पांच वर्ष हमारी सरकार ने गरीब, किसाम, दलीद, पीडीद, सोसित, बंचित को ससक्त करने में एमपावर करने के लिए अनेक भीत कदम उठाए अब अगले पांच वर्षों में यही एमपावर्मेंट उन्हें देश के विकास का पावर हाउस बनाएगा पांच ट्रिलियन डॉलर एकोनमी यानि की पांच लाग करोड डॉलर की अर्थे बवस्ता के सपनों को पूरा करने की उर्जा देश को इसी पावर हाउस से मिलेगी बजेट में क्रिसी छेत्रे में स्ट्रक्शल रिफार्म के लिए नई योजनाओं का एलान किया गया है पीएम किसान सम्मान निजी के माध्यम से किसानों को सीधे लगभग 87,000 करोड 87,000 करोड रुपिय का ट्रांसपर हो या 10,000 से जादा फार्मर प्रडूसर और नेशन एप्पीओ का संकल्प मच्वारों के लिए प्रधान मंत्री मत्स्य संपदा योजना हो या नेशनल वैरहाउसिंग ग्रीड की स्थापना ये योजना है वर्स 2022 तक किसानों की आए दो गुनी करने में प्रभावी भूमी का निभाएगी ग्रामीन अर्थेववास्ता में निवेश बढ़ाने से गाउं में ही रोजगार के नए अवसर भी बढ़ेंगे जन शक्ति के बिना जल संचय संभव नहीं है जल संचय जन अंदोलन की भावना से ही हो सकता है इस बजेट में वर्तमान ही नहीं भावी पीड़ी की चिंता साप साप नजर आती है स्वच्छ भारत मिशन की तरफ हर गर जल का अभियान देश को जल संकर से निपटने के लिए पूरी तरह सक्षम बनाएगा बजेट में लिए गए फैसले अगले दसक की निव मजबूत करने के साथ ही नव जबानों के लिए नई संभावनाओं के द्वार खोलेंगे ये बजेट आपकी अपेक्षाओं का आपके सपनों का आपके संकल्पों का भारत बनाने की दिशा में एक अइतिहासिक कदम है मैं कल काशी में इस विशेपर विस्तार से बात्चित करने वागा हूँ लेकिन आज मैं फिलहाल फिर एक बार वित्नमंत्री और उनकी पूरी टीम को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ और भारत के समी नागरीकों को उजवल भविश के लिए अनेक अनेक शुबकावनाई देता हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद